राजधानी जयपुर में बुधवार को कांग्रेस नेता सोनिया गांधी ने Rajya Sabha के लिए अपना नामांकन दाखिल किया। इस दौरान कांग्रेस ने सोनिया गांधी के नामांकन को पार्टी के लिए काफी महत्वपूर्ण बताया। इससे पूर्व सोनिया गांधी बुधवार सुबह जयपुर एयरपोर्ट पहुंची, जहां उनके साथ राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा भी मौजूद रही। जयपुर एयरपोर्ट पर पहुंचने पर पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली समेत कांग्रेस के नेताओं और विधायकों ने सोनिया गांधी का स्वागत किया। सोनिया गांधी के राजस्थान से Rajya Sabha में नामांकन दाखिल करने के लिए पहले ही तैयारियां पूरी हो चुकी थी। गोविंद सिंह डोटासरा ने अपने सिविल लाइन स्थित कार्यालय में सोनिया गांधी के नामांकन की तैयारियों को अंतिम रूप दिया। इस दौरान कांग्रेस विधायक घनश्याम मेहर, डूंगराराम, रीटा चौधरी, भीमराज भाटी, शिमला नायक भी मौजूद थे। सोनिया गांधी ने कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के स्वागत के बाद Rajya Sabha के लिए अपना नामांकन दाखिल किया। इससे पहले सोनिया गांधी ने विधायक दल की बैठक भी ली। नामांकन दाखिले के दौरान विधायक दल की बैठक में कांग्रेस नेताओं ने सोनिया गांधी को पुष्प गुच्छ भेंट कर उनका स्वागत किया और अभिनंदन किया। इस दौरान डोटासरा ने अपने संबोधन में कहा कि सोनिया जी के Rajya Sabha में नामांकन दाखिल करने से पार्टी काफी उत्साहित है। इससे कांग्रेस का मनोबल बढ़ेगा और उनके Rajya Sabha में जाने से कांग्रेस पार्टी को काफी बल मिलेगा। उन्होंने आश्वासन देते हुए कहा कि उन्हें जिताने के लिए कांग्रेस अपनी जान लगा देगी। पूर्व पीएम मनमोहन सिंह राजस्थान से Rajya Sabha के सदस्य रह चुके हैं। मनमोहन सिंह ने इस बार चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। इसके कारण पार्टी अब उनकी जगह पर सोनिया गांधी को राजस्थान से Rajya Sabha भेज रही है। वर्तमान समय में सोनिया गांधी अपनी परंपरागत सीट लोकसभा सीट रायबरेली सीट से सांसद है, लेकिन उनके Rajya Sabha में चुने जाने के बाद रायबरेली सीट खाली हो जाएगी। ऐसे में माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में सोनिया गांधी की सीट पर उनकी बेटी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी चुनाव लड़ सकती हैं। इस पर पूर्व स्पीकर डॉक्टर सीपी जोशी ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। तो चलिए सुनाते हैं आपको कि क्या कुछ कहा कांग्रेस नेता सीपी जोशी ने।
सोनिया गांधी बराबर चुनाव जीत रही है। आदमी की हेल्थ की प्रॉब्लम होती है, दूसरी समस्या होती है और कांग्रेस पार्टी का जो नेतृत्व है चुनाव की दृष्टि से निर्णय करता है। तो चुनाव की दृष्टि से निर्णय करने के अंतर्गत इसको देखा जाना चाहिए। ये बैकडोर एंट्री नहीं है। बैकडोर एंट्री तो पहले क्या दूसरी पार्टी के लोग Rajya Sabha से होकर नहीं जा रहे थे। तो ये बैकडोर एंट्री नहीं है, ये तो राज, रा, कांग्रेस की राजनीति का एक पार्ट है। रणनीति के अंतर्गत सूट करता है। इस प्रदेश में कांग्रेस पार्टी को मजबूत करना है तो उस दृष्टि से सोनिया गांधी जी को सांसद बनाने का निर्णय किया।
तो सुना आपने, सीपी जोशी ने साफ कहा है कि सोनिया गांधी लगातार जीत रही हैं। ऐसे में अब कांग्रेस को इससे काफी मजबूती मिलेगी। आपको बता दें कि 2019 के लोकसभा चुनाव में राजस्थान की सभी 25 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने जीत दर्ज की थी। यहां दो चरणों में उनतीस अप्रैल और 6 मई को चुनाव हुए थे। पिछली बार भी बीजेपी ने Rajya Sabha की सभी 25 सीटें जीतते हुए इनको क्लीन स्वीप कर दिया था। अब देखने वाली बात यह होगी कि 2024 के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में कांग्रेस कितनी सीटें ले पाती है या फिर एक बार वापस बीजेपी बाजी मारती है।